आपने कहा कि मुख्य मंत्री का निर्ने लिना है देखिए ये पंजाब का निर्ने है ये राहुल गांदी का निर्ने नहीं है आपने मुझे कहा कि आप डिसाइड कीजिए मैं आपको स्टेज से बता देता हूँ कि मैंने डिसाइड नहीं किया मैंने क्या किया मैंने पंजाब के लोगों से पूछा मैंने हमारे कैंडिडेट से पूछा मैंने अपने कार्यकरताओं से पूछा मैंने युवाओं से पूछा मैंने वर्किंग कमीटी के लोगों से पूछा और जो जवाब उन्हों ने मुझे दिया जो पंजाब ने कहा वो निर्दने मैं आज आपको बताने जा रहा हूँ ये ये प्रदेश जो है देखिए आज सिदू जी ने गाड़ी में बोला ये प्रदेश हिंदुस्तान की शील्ड है ये प्रदेश इस प्रदेश को अपना नेता स्वयम चुनना चाहिए और मेरा काम आपके अवाज को सुनना आपके अवाज को समझने का है मेरा जरूर उसमें उपिनियन हो सकता है मगर आपका उपिनियन पंजाब का उपिनियन पंजाब के जनता का उपिनियन मेरी उपिनियन से ज़्यादा जरूरी है अब हमने पंजाब से पूछा और पंजाब ने सुरी बार्लमेंट में मैंने कहा कुछ दिन पहले मैंने भाशन में कहा कि देखे दो हिंदुस्तान बन रहे हैं एक चुने हुए लोगों का अरब पतियों का हिंदुस्तान मरसेडीज हवाई जाहाज वो अला हिंदुस्तान और दूसरा गरीबों का हिंदुस्तान एक में करोने लोग दूसरे में सो दो सो लोग हमें दो हिंदुस्तान नहीं चाहिए हमें सिर्फ एक हिंदुस्तान चाहिए उसमें न्याए होना चाहिए शिक्षा, स्वास, बिजली, पानी सब को मिलनी चाहिए पंजाब की जंता ने कहा मैं नहीं कह रहा हूँ मैं इस बाद से सहमत हूँ मैं इस बाद से सहमत हूँ मगर सोच आपकी है पंजाब के लोगों ने कहा हमें गरीब घर का चीफ मिनिस्टर चाहिए हमें बहुत यखती चाहिए जो गरीबी को समझे जो भूब को समझे जो गरीब व्यक्तियों के दिल में गवराट होती है वो उसे समझे कि पंजाब को उस व्यक्ति की जरूरत है मुश्किल डिसिजन था आपने असान बना दिया पंजाब के चीफ मिनिस्टरियल कैंडिडेट चरंजीत सिंग चन्नी जी झाल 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 झाल